Hello Dosto, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IND vs ENG यानी कि India versus England third T twenty match और Dream11 टीम की Prediction करेंगे इस वीडियो में। यहाँ पर आपको बता दें कि इंडिया और इंग्लैंड के बीच में जो तीसरा टी ट्वेंटी Match होने वाला है, यहाँ काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी, जैसे कि इंडिया की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है, इंग्लैंड की प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाली है, दोनों ही टीम की जो आपको जो है स्कोर डिटेल यहाँ पे दिखाऊंगा, आपको हेड टू हेड के जो है रिकॉर्ड्स बताऊंगा। इस वीडियो में जो है आपको ग्रैंड लीग की जो है अच्छी पिक्स बताने वाला हूँ, प्लेयर वाइज एनालिसिस है इस वीडियो में, तो वीडियो को यार लास्ट तक जरूर से देखना, आपको काफ़ी मजा आएगा। अगर चलिए अभी यहाँ पे वीडियो हम स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं इंडिया और इंग्लैंड के बीच में, जो कि Match 16 मार्च यानी कि आज खेला जाएगा शाम को 7 बजे Narendra Modi Stadium Ahmedabad के ग्राउंड पे। अब बात करें यहाँ पे Pitch Report की, तो यहाँ की जो पिच है वो अच्छी खासी पिच मानी जा रही है और बैटिंग फ्रेंडली जो है पिच मानी जा रही है। स्पिनर और पेसर्स दोनों को जो है अच्छा खासा सपोर्ट देखने को मिला है, मतलब दोनों को जो है सेम सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिला है। लास्ट जो, जो दो मैचेस इस Venue पे हुए हैं, देखो इस ग्राउंड पे क्या है ना कि बहुत सारी पिचेस है, मतलब लगभग 10-12 पिचेस है। अब उसमें से कौन सी पिच पे यूज होता है ये आपको जो है जब शाम को टॉस होने वाला होगा तब आपको मालूम चलता है, ठीक है। और इसकी जानकारी यानी कि इंफॉर्मेशन मैं अपने Telegram Channel पे आपके साथ में शेयर कर देता हूं कि कौन सी पिच जो है यूज हो रही है और साथ ही साथ जो है Pitch Report क्या आती है वो भी आपको Telegram Channel पे मैं शेयर कर देता हूं। लास्ट के जो दो मैचेस हुए हैं ना, पहला Match हुआ था 12 मार्च को जो फर्स्ट टी ट्वेंटी Match था, उस Match में इंग्लैंड ने विन किया था 8 विकेट से। अगर मैं बात करूं जो सेकंड टी ट्वेंटी Match था वो खेला गया था 14 मार्च को, सेकंड टी ट्वेंटी Match इंग्लैंड ने पहले इसमें बैटिंग करी, इंडिया ने उसको चेस कर लिया। यहाँ पे इंडिया ने पहले बैटिंग करी और जो है उसको इंग्लैंड ने चेस कर लिया। दोनों बार जो है चेसिंग करने वाली टीम यहाँ पे विन करी है। मे बी एक्सपेक्टेड सेम होगा, जैसे कि पहले, अ, हमने देखा कि Match जो है जिन्होंने चेस किया वो टीम विन करी। तो जो भी यहाँ पे टीम टॉस वन करेगी ना, डेफिनेटली पहले जो है बॉलिंग लेना पसंद करेगी। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा और आप जो है ऐसी टीम्स क्रिएट करिएगा जिसमें जो है आप जो टीम चेस कर रही हो यानी कि सेकंड टाइम बैटिंग कर रही हो वो जो है उसके जो मतलब प्लेयर्स, अ, जो है ज़्यादा से ज़्यादा लीजिएगा और वो जो है टीम आपकी विनिंग होनी होगी। अगर हम बात करें दोनों ही टीम की Current Stats की, तो यहाँ पे Current Stats जो है दोनों ही टीम की मैंने लिख दी है, इंडिया और इंग्लैंड की। दोनों ही टीम के बीच में अभी तक जो है 16 हेड टू हेड के मैचेस खेले गए हैं, यानी कि टी ट्वेंटी मैचेस जो है 16 खेले गए हैं इंग्लैंड और इंडिया के बीच में, जहां पे 8 बार जो है इंडिया ने और 8 बार जो है इंग-, इंग्लैंड ने जो है विन किया है। दोस्तों अगर वीडियो को आपने Like और Share नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को एक Like अगर आप करोगे यार मुझे मोटिवेशन मिलेगा और ये सारे स्टैट्स बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है आपके लिए मैं जो लेकर आता हूं मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा, थोड़ी सी एनर्जी आएगी और आपके लिए जो है काम करने का मुझे भी मन करेगा। तो वीडियो को आप अपना एक Like जरूर से कर दिया करें यार, बिल्कुल ही फ्री रहता है Like करना। Like करने में जो है आपको एक रुपया भी चार्जेस वगैरह नहीं लगते हैं।
सो वीडियो को लाइक यार जरूर से कर दिया करो। अब हम बात करते हैं अपने वीडियो के मेन इंपॉर्टेंट सेक्शन की, जो कि होता है प्लेयर्स बैटल। यहाँ पे अगर आप देखोगे काफी सारा प्लेयर्स बैटल में लेकर आया हूं आपके लिए। ये प्लेयर्स बैटल आप कैसे यूज कर सकते हो हमने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था। अगर हम बात करें यहाँ पर प्लेयर्स बैटल की, तो क्रिस जॉर्डन ने विराट कोहली को दो बार आउट किया है, उनतालीस बॉलें करी है जिसमें जो है उनचास रन दिए हैं। आदिल रशीद ने विराट कोहली को जो है एक बार आउट किया है, जबकि जोफ्रा आर्चर ने विराट कोहली को सत्रह बॉल करके जो है सिर्फ सोलह रन दिया है। क्रिस जॉर्डन ने लोकेश राहुल को दो बार आउट किया है। आदिल रशीद ने लोकेश राहुल को जो है एक भी बार आउट नहीं किया है, सत्रह बॉल करके अट्ठाईस रन दिए हैं। मोइन अली ने लोकेश राहुल को जो है बाईस बॉल करी है जिसमें छियालीस रन दिए हैं। जैक बॉल ने रोहित शर्मा को जो है एक बार आउट किया है, जबकि आदिल रशीद ने भी रोहित शर्मा को एक बार आउट किया है। अगर हम यहाँ पे बात करें क्रिस जॉर्डन की, तो क्रिस जॉर्डन ने रोहित शर्मा को जो है चौबीस बॉल करी है, इकतालीस रन दिए हैं। क्रिस जॉर्डन ने हार्दिक पांड्या को सत्रह बॉल करके इकतीस रन दिए हैं, जबकि क्रिस जॉर्डन ने श्रेयस अय्यर को सोलह बॉल करके जो है सोलह रन देके एक बार विकेट लिया है। तो ये इंडिया के बैट्समैन वर्सेज जो है इंग्लैंड के बॉलर्स थे। अब हम इंग्लैंड के बॉलर्स वर्सेज इंडिया के बॉलर्स देखते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है जेसन रॉय की, तो यजवेंद्र चहल ने इनको एक बार आउट किया है, हालांकि काफी पिटाई भी हुई है इनकी, उनचास बॉलों में सैंतालीस रन, काफी अच्छे से जेसन रॉय खेलते हैं इनको। भुवनेश्वर कुमार ने अट्ठाईस बॉल करके तैंतीस रन दिए हैं जेसन रॉय को। युजवेंद्र चहल वर्सेज इयोन मॉर्गन एक बार आउट कर चुके हैं, छत्तीस बॉलों में सिर्फ छत्तीस रन दिए हैं। हार्दिक पांड्या इयोन मॉर्गन को काफी परेशान करते हैं, बीस बॉलों में सिर्फ तेरह रन दिया है और दो बार आउट किया है। यजवेंद्र चहल ने जोस बटलर को जो है एक बार आउट किया है, जबकि हार्दिक पांड्या ने बेरिस्टो को एक बार आउट किया है। वाशिंगटन सुंदर ने बेरिस्टो को जो है एक बार आउट किया है, पंद्रह बॉलों में जो है सत्रह रन दिए हैं। वाशिंगटन सुंदर पिछले Match में दो विकेट लेकर गए थे भाई मेरे, इस चीज का आप जरूर से ध्यान रखिएगा। हार्दिक पांड्या ने भी जो है पिछले Match में चार ओवर डाले थे, इस चीज का भी आप ध्यान दीजिएगा ध्यान दीजिएगा। हार्दिक पांड्या ने बटलर को जो है बारह बॉल करके पच्चीस रन दिए हैं, जबकि भुवनेश्वर कुमार ने बटलर को जो है दस ग्यारह बॉल करके दस रन दिए हैं। अक्षर पटेल ने जोस बटलर को ग्यारह बॉल करके सोलह रन दिए हैं, जबकि दीपक चाहर ने जोस बटलर को जो है दस बॉल करके सत्रह रन दिए हैं। हार्दिक पांड्या ने डेविड मलान को चौदह बॉल करके अट्ठारह रन दिए हैं, जबकि वाशिंगटन सुंदर ने डेविड मलान को बारह बॉल करके जो है चौदह रन दिए हैं। तो ये जो है प्लेयर जो है बैटल था, और I hope जो है प्लेयर्स बैटल आपको यूज करना आता होगा कि कैसे आप जो है प्लेयर्स बैटल यूज करोगे। अगर नहीं करना आता तो यार कहना, मैं इसके ऊपर जो है एक डेडिकेटेड वीडियो जो है बना के आपको मैं दे दूंगा, जिससे जो है काफी आपको हेल्प मिलेगी। दोनों ही टीम की अगर स्क्वाड डिटेल की बात करें तो इंडिया की तरफ से जो है उन्नीस मेंबर का स्क्वाड डिटेल अनाउंस किया गया है और इंग्लैंड की तरफ से जो है सोलह मेंबर का स्क्वाड डिटेल अनाउंस किया गया है। पिछले Match में हमने क्या देखा, पिछले Match में हमने देखा कि भाई मतलब बिल्कुल ही कमाल धमाल देखने को मिला। रोहित शर्मा बाहर हो गए और जो है शिखर धवन बाहर हो गए। इनकी जगह पे कौन कौन से प्लेयर आए, ईशान किशन आए और जो है सूर्य कुमार यादव आए। मे बी इस Match में हाई चांसेस रहेंगे कि राहुल तेवतिया को जो है टीम मौका दे, अदरवाइज जो है इसके बाद वाले Match में राहुल तेवतिया को जो है टीम शायद मौका दे सकती है। और यहाँ पे इंग्लैंड की तरफ से अगर हम बात करें तो इन्होंने भी जो है टॉम कुरान को जो है लाया यहाँ पे, और का जो है कुछ देखने वाली बात हुई कि कौन सी जो है रिप्लेसमेंट वगैरह और होती है, क्योंकि जो है यहाँ पे मार्क वुड तो इंजर्ड है तो इनके खेलने के कम चांसेस हैं। ऐसी न्यूज और जो है कोई अगर हमें मिलती है तो आपको हम अपने Telegram Channel पर भाई बता देंगे। ये हमारा टेलीग्राम का चैनल है, Telegram Channel की लिंक यार मैंने वीडियो के Discription में दे दी है, तो आप इसको जरूर से चेकआउट करिएगा। Telegram Channel पे जुड़ने का फायदा आपको ये रहेगा कि यहाँ पर देखोगे तो मैं आपको टीम के साथ साथ यहाँ पर जो है टॉस की इंफॉर्मेशन, प्लेइंग 11 और जो है कोई ऐसी न्यूज आती है तो आपको मैं अपने Telegram Channel पे भाई बता देता हूँ। और ये भी बिल्कुल फ्री है, यहाँ भी आपको एक रुपया नहीं लगता। तो वीडियो को एक लाइक अभी कर दीजिए अगर नहीं किया हुआ है अब तक तो, और चैनल को जो है सब्सक्राइब भी करिएगा, Telegram Channel पे जुड़िएगा। पहले वीडियो पूरा देख लीजिए, उसके बाद जो है Telegram Channel पे आप जुड़िएगा। अगर हम बात करें यहाँ पे तो टी ट्वेंटी के स्टैट्स यहाँ पे मैंने लिखे हैं इंडिया और जो है इंग्लैंड के, तो ये सारी चीज़ें हम पहले ही जो है डिस्कस कर चुके हैं, उस पर ज़्यादा जो है ध्यान नहीं देंगे। अगर हम बात करें तो ये जो है फर्स्ट जो टी ट्वेंटी Match खेला गया था उसकी प्लेइंग 11 है और यहाँ पे प्लेयर्स रोल के साथ साथ प्लेयर परफॉर्मेंस भी लिखी हुई है। लेकिन रुकिए रुकिए, आपके लिए मैंने इस बार डबल मेहनत करी है जिसका आपको यहाँ पे दिखेगा। या ये देखो डबल मैंने मेहनत करी और यहाँ पर जो है दोबारा से लिखी, जो सेकंड टी ट्वेंटी Match हुआ उसमें क्या प्लेइंग 11 रही वो यहाँ पे मैंने लिखी है। साथ ही साथ जो है प्लेयर्स के यहाँ पर इनके स्टैट्स भी लिखे हैं जो इन्होंने स्कोर किया। यहाँ पे अगर आप देखोगे इंडिया की तरफ से सबसे पहले प्लेइंग 11 ईशान किशन के साथ में लोकेश राहुल ओपन करेंगे, वन डाउन पे विराट कोहली है, उसके बाद श्रेयस अय्यर है, फिर ऋषभ पंत है, हार्दिक पांड्या है, वाशिंगटन सुंदर है, सूर्य कुमार यादव है, शार्दुल ठाकुर है, यजुवेंद्र चहल है और भुवनेश्वर चहर है, सॉरी भुवनेश्वर कुमार है। अब यहाँ पे एक चीज आपको मैं और भी यहाँ पे बता दूं, सूर्य कुमार यादव का जो है बैटिंग ऑर्डर यहाँ पे हो सकता है हार्दिक पांड्या के बाद जो है आए या फिर हार्दिक पांड्या के ऊपर आए, ठीक है। और वाशिंगटन सुंदर की बैटिंग करने के चांसेस थोड़े से लो रहेंगे, यहाँ पे नीचे रहेंगे। सूर्य कुमार यादव को डेफिनेटली ऊपर ही भेजा जाएगा। यहाँ पे ये मैंने जो है इनकी क्या मतलब पोजीशन है, कौन सा प्लेयर जो है राइट हैंडेड बैट्समैन है और कौन सा प्लेयर जो है लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और जो है कौन सा प्लेयर कैसा बॉलिंग कराता है, वो सारे मैंने स्किल्स इनके जो है लिख रखे हैं। अगर हम बात करें इंग्लैंड की तरफ से तो इंग्लैंड के भी टोटल यहाँ पे प्लेइंग 11 मैंने लिख रखी है। जेसन रॉय के साथ में जोस बटलर ओपन करेंगे, वन डाउन पे डेविड मलान है, फिर उसके बाद जॉनी बेरिस्टो है, बेन स्टोक्स है, इयोन मॉर्गन है, सैम करन है, टॉम करन है, क्रिस जॉर्डन है, आदिल रशीद है, जोफ्रा आर्चर है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इनके भी प्लेयर्स बैटर यहाँ पे प्लेयर के स्टैट्स जो कि पिछले दो मैचेस में इन्होंने किए हैं वो मैंने लिख रखा है, साथ ही साथ प्लेयर्स रोल भी लिखा हुआ है। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है कौन कौन से अच्छे प्लेयर्स हैं, कौन कौन सा प्लेयर जो है किसको आउट कर सकता है, तो चलिए वीडियो में आगे हम डिस्कस करते हैं। उससे पहले आपको बता दें भाई, ये बल्लेबाजी एप्लीकेशन की आपको बैटिंग फैंटेसी और बॉलिंग फैंटेसी की टीम भी यहाँ पे जो है मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम के चैनल पे, तो इस एप्लीकेशन को भी जो है जरूर से डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक जो है इसका आपको Discription में मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मैं अपनी जो है टीम भी दिखा देता हूँ, जो, जो कि मेरी बैटिंग फैंटेसी की टीम और जो है बॉलिंग फैंटेसी की टीम मेरी रहने वाली है। तो भाई बल्लेबाजी में यहाँ पर जो है फ्री रोल भी चल रहा है और बैटिंग फैंटेसी में तो आप जो है यहाँ पे बिल्कुल ही फ्री में ज्वाइन कर सकते हो अपनी ग्यारह टीम बना के।
बैटिंग फैंटेसी की टीम की अगर मैं बात करूं अपनी, तो इस टीम में आप देखोगे लोकेश राहुल को लिया है, जोस बटलर को लिया है, ईशान किशन है मेरी टीम में, जेसन रॉय और डेविड मलान। लोकेश राहुल भले ही दो मैचेस में फेल हो गए हैं और हालांकि Narendra Modi Stadium का नाम है और इनका नाम है राहुल, सो हो सकता है कि कुछ जो है पॉलिटिकल व्यूज से भी जो है लोकेश राहुल फेल हो रहे हों। और यहाँ पर ये जो है जोक था, इसको जो है सीरियसली मत लेना भाई, मैं कोई बीजेपी वाला नहीं हूँ और ना ही मैं कांग्रेस वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे लोकेश राहुल को मैंने कैप्टनसी दी है और डेविड मलान को वाइस कैप्टनसी दी है। मैं अगेन एंड अगेन जो है आपको बता दूं कि लोकेश राहुल को ही मैं कैप्टन करने वाला हूं। मेरे फेवरेट भाई बैट्समैन रहने वाले हैं, या तो लोकेश राहुल या फिर विराट कोहली, ठीक है। पिछले Match में आपको याद होगा हमने जो है किसको कैप्टन किया था, कमेंट सेक्शन में जरूर से बता दीजिएगा, और जो है हमारा कैप्टन कौन था पिछले Match में। यहाँ पे अगर मैं बात करूं बॉलिंग टीम की, तो बॉलिंग टीम में आप देख लो शार्दुल ठाकुर को लिया है, जोफ्रा आर्चर है मेरी टीम में, भुवनेश्वर कुमार है, यजवेंद्र चहल है और आदिल रशीद है। जोफ्रा आर्चर को कैप्टनसी दी है, शार्दुल ठाकुर को जो है वाइस कैप्टनसी दी है। तो ये मेरी बॉलिंग फैंटेसी की टीम रहने वाली है। एक नॉर्मल इन्वेस्टमेंट रहेगा इस Match में, काफी अच्छा Match होने वाला है, नॉर्मल इन्वेस्टमेंट जो है आप करिएगा। अब Dream11 पे जो है अपनी हम टीम देख लेते हैं। सबसे पहले चीज आपको बता दूं, Dream11 पे अगर आप खेल रहे हो तो भाई यहाँ पे ग्रैंड लीग आप मत खेलो। अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो आप बिल्कुल ही हाई रिस्क की जो है टीम बना के खेला करो, जिससे आपके जो है अगर फर्स्ट सेकंड पे आते हो तो आपको काफी अच्छे जीतने के चांसेस रहेंगे। अदरवाइज मैं आपको ग्रैंड लीग की जो है सजेशंस नहीं दूंगा। यहाँ पे अगर आपको मैं दिखाऊं भी ग्रैंड लीग में, तो भाई ग्रैंड लीग में कुछ जो है खास चीजें नहीं है। यहाँ पे अगर आप देखोगे सिर्फ जो है नौ लोगों को जो है, मतलब यहाँ पे चालीस लाख लोगों में सिर्फ नौ लोगों को यहाँ पर जो है अच्छा प्राइज यहाँ पे मिलता है, ठीक है। ये काफी बड़े बड़े जो है प्राइस दिखते हैं, लेकिन ये प्राइस मेरे हिसाब से जो है यहाँ पे कट होके बाकी सारे जो नीचे के जो प्लेयर्स हैं, जैसे कि ये मतलब दस हज़ार बीस हज़ार लोगों तक उनको जो है मिलने चाहिए थे। लेकिन यहाँ पे Dream11 जो है इनकी ग्रैंड लीग अब बिल्कुल ही अच्छी नहीं आती। आप किसी और फैंटेसी साइट्स पे खेलो जहाँ पे आपको ग्रैंड लीग काफ़ी अच्छी अच्छी मिलेंगी। ग्रैंड लीग की ये जो है यहाँ पे आई है सोलह करोड़, तीन करोड़, ये सारी जितनी भी आई हैं, मैं अपने जो है एक्सपीरियंस के बेसिस पे आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको जो है फ़ायदा नहीं होगा, या तो आपके पैसे रिटर्न होंगे या फिर जो है आपका लॉस ही होगा। यहाँ पे मैं आपको जो है अपनी टीम भी दिखाऊंगा, साथ ही साथ प्लेयर वाइज एनालिसिस कर लेते हैं। देखो विकेट कीपर सेक्शन में अगर मैं बात करूं, अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है डेफिनेटली मैं जो हूं चारों प्लेयर्स को अपनी टीम में लेके जाऊंगा। यहाँ पे अदरवाइज अगर इंग्लैंड पहले बैटिंग करता है तो जोस बटलर, लोकेश राहुल को मैं अपनी टीम में लेके जाऊंगा। अगर हम बात करें यहाँ पर जो है बैटिंग सेक्शन में, तो विराट कोहली डेफिनेटली आपकी टीम में होने चाहिए, बड़े प्लेयर हैं और कभी भी कुछ भी अनएक्सपेक्टेड कर सकते हैं। लास्ट Match में जो है सेवेंटी प्लस की not out innings खेली, काफी अच्छी जो है इनिंग्स थी और हमारे कैप्टन जो है विराट कोहली थे, अगर आपको याद होगा तो। डेविड मलान को आपको अपनी टीम में लेना चाहिए, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और इनको कौन आउट कर सकता है, इनको आउट कर सकते हैं वाशिंगटन सुंदर। एक चीज का ध्यान रखिएगा, डेविड मलान के सामने अगर वाशिंगटन सुंदर आते हैं तो इनको जो है हाई चांसेस है कि इनको आउट कर सकते हैं लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन को।
उसके बाद जो है जेसन रॉय है और आप अगर चाहो तो यहाँ पे जो है श्रेयस अय्यर को अपनी टीम में ले सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे जो है ईशान किशन को लिया हुआ है। लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन ये भी हैं और Lokesh Rahul right handed batsman है। सो यहाँ पे आप इन देख सकते हो कि इनको जो है कौन आउट कर सकता है, तो भाई आदिल रशीद इनको आउट कर सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। अगर हम बात करें यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में तो कौन सा प्लेयर आपकी टीम में होनी चाहिए, डेफिनेटली ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास यहाँ पे हार्दिक पांड्या टीम में आएंगे और बेन स्टोक्स आएंगे। बट यहाँ पे हार्दिक पांड्या के साथ साथ मेरी जो टीम में प्रेफरेंस रहेगी वो रहेगी वाशिंगटन सुंदर की, और मैंने वाशिंगटन सुंदर को अपनी टीम में लिया हुआ है। अगर हम बात करें यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में तो जोफ्रा आर्चर, यजवेंद्र चहल और यहाँ पे शार्दुल ठाकुर, ये जो है मेरी यहाँ पे चॉइस रहने वाली है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे वाशिंगटन सुंदर को रिमूव करके क्रिस जॉर्डन को अपनी टीम में ले सकते हो या फिर आदिल रशीद को अपनी टीम में ले सकते हो। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने रिस्की टीम बनाने के लिए जो है यहाँ पे एक टीम में मैंने वाशिंगटन सुंदर को लिया है और एक टीम में जो है यहाँ पे मैं आदिल रशीद के साथ में जा रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन ज़्यादा कुछ आपको सोचना नहीं है, यहाँ पर डायरेक्टली आप जो है लोकेश राहुल को कैप्टन और जो है जोस बटलर को वाइस कैप्टन बना सकते हो। ये जो है आपकी टीम ऐसी बन के रेडी हो जाएगी। टीम का जो है फाइनल प्रीव्यू आपको दिखा देते हैं। इस टीम में अगर आप देखोगे ये बिल्कुल ही जो है एक सेफ टीम और हेड टू हेड की टीम बिल्कुल रेडी हुई है। आपको थ्री फोर मेंबर की टीम यार मैं जरूर से दूंगा और वो टीम मैं अपने Telegram Channel पर जो है आपके साथ में शेयर करूंगा। जोस बटलर को लिया है, लोकेश राहुल है, विराट कोहली है, जेसन रॉय है, डेविड मलान है, ईशान किशन है, हार्दिक पांड्या है और यहाँ पे आदिल रशीद, यजुवेंद्र चहल, शार्दुल ठाकुर और जो है जोफ्रा आर्चर। लोकेश राहुल कैप्टन और जो है जोस बटलर वाइस कैप्टन। अब आप पूछोगे कि भाई हार्दिक पांड्या को तुमने क्यों ले लिया, तो भाई हार्दिक पांड्या को मैंने इसलिए ले लिया क्योंकि ये बैटिंग के लिए कभी भी जो है प्रमोट हो सकते हैं। साथ ही साथ इन्होंने पिछले Match में जो है चार ओवर पूरे डाले, सो काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं हार्दिक पांड्या, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा। दूसरी टीम भी जो है कुछ ऐसी ही है। इस टीम में आप देखोगे तो यहां पर वाशिंगटन सुंदर को मैंने लिया है, जैसे कि आपको मैंने बताया था, ठीक है। तो ये हमारी टीम्स बन के रेडी है। कैप्टन वाइस कैप्टन आपको ग्रैंड लीग में किस किस प्लेयर को ट्राई करना चाहिए, जोफ्रा आर्चर भाई मेरे जरूर से ट्राई कर लेना। पिछले Match में हमने आपको बताया था कि आप जो है शार्दुल ठाकुर को ट्राई करिएगा, काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला। यहाँ पे जोफ्रा आर्चर को आप ग्रैंड लीग में जरूर से ट्राई कर लीजिएगा, कभी भी जो है काफी क्रूशियल हो सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे एकमात्र प्लेयर रहेगा डेविड मलान। डेविड मलान को भाई आपको जरूर से ट्राई करना है ग्रैंड लीग में, वन बाई वन करके जो है सारे प्लेयर्स को आप ट्राई करिएगा। लोकेश राहुल तो डेफिनेटली मेरे हेड टू हेड में ही है, तो इनको ग्रैंड लीग में मैं, मैं डालने वाला हूं। और यहां पे एक प्लेयर और रहेगा जिसको इग्नोर आप नहीं कर सकते। अगर जो है इंग्लैंड का टॉप ऑर्डर आप नहीं ले रहे हो अपनी टीम में, जैसे कि जेसन रॉय को नहीं ले रहे हो, जोस बटलर को या बेरिस्टो को नहीं ले रहे हो, तो फिर आप जो है इयोन मॉर्गन को अपनी टीम में लीजिएगा भाई। अगर उनको मौका मिला दस पंद्रह बॉल भी अगर खेल गए तो उतने में जो है पच्चीस तीस रन बना के आपको दे सकते हैं। I hope जो है हमारी वीडियो आपको काफी इंफॉर्मेशन वाली लगी होगी। भाई मेरी वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, वीडियो थोड़ा सा लंबा जरूर से हो गया लेकिन काफी अच्छा लगा होगा आपको। उम्मीद करते हैं वीडियो आपने लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दिया होगा। चैनल को ऐसे ही देखते रहिए, Telegram Channel जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। मिलता हूं आपको अगली वीडियो में।